हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे youtube channel पर। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि सिर्फ और सिर्फ मादा मच्छर ही इंसानों को क्यों काटती है। दोस्तों आप लोगों ने बहुत सी बीमारियों के बारे में सुना होगा कि ये बीमारियां मच्छरों के काटने से फैलती है, लेकिन इस बात पर गौर कीजिएगा कि सारी बीमारियां सिर्फ और सिर्फ मादा मच्छरों के काटने से ही फैलती है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि सिर्फ मादा मच्छर ही क्यों काटती है, नर मच्छर क्यों नहीं काटता। क्योंकि या फिर इसका मतलब ये कहीं ये बात तो नहीं कि वो मादा है इसलिए वो, क्योंकि औरतों को काम काटना होता है इसलिए वो इंसानों को काटती है, लेकिन ये बात बिल्कुल सत्य नहीं है। कुछ मामलों में सत्य हो सकती है, जैसे कि हम इंसानों के मामले में। लेकिन मच्छरों में क्या होता है कि नर और मादा मच्छर दोनों ही फल और फूलों से उनके रस से अपने पोषक तत्वों को प्राप्त करते हैं, लेकिन मादा मच्छर में अपने अंडों को विकसित करने के लिए उन्हें खून की ज़रूरत होती है और अपने अंडों को विकसित करने के लिए जो खून चाहिए वो खून उन्हें मिलता है इंसानों के शरीर से, इसलिए मादा मच्छर काटती हैं और वो काटती है तो उनके खून के माध्यम से बीमारियां एक शरीर से दूसरे शरीर में पहुंच जाती हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कीजिए इसे लाइक और चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और bell icon को प्रेस ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।